हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं आप सब बहुत ही अच्छे होंगे। तो हम लोग NCERT की सीरीज़ कर रहे थे ज्योग्राफी की, और चैप्टर वन, चैप्टर टू कंप्लीट हो गया था क्लास सिक्स की ज्योग्राफी की, और आज हम लोग चैप्टर थ्री स्टार्ट करेंगे जिसका नाम है मोशन ऑफ अर्थ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। एक बार आप वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और शेयर कर दीजिए अपने सारे दोस्तों के साथ, ताकि उन तक भी ये जानकारी पहुँच सके। Okay, as you know that the earth has a two type of motion. आप जानते हैं कि अर्थ के पास दो टाइप ऑफ मोशन है, namely rotation and revolution. Rotation का मतलब क्या है? The movement of the earth on its axis. Earth दो तरीके से रोटेट करती है। देखिए, ये बीच में सन है और ये अर्थ है। अर्थ एक तो ऐसे ऐसे रोटेट करती है जिसको हम रिवॉल्यूशन कहते हैं, और अर्थ अपने एक्सिस के ऊपर भी घूमते रहती है जिसको हम लोग रोटेशन कहते हैं। Rotation is the movement of the earth on its axis. The movement of the earth around the sun is a fixed path और on orbit is called revolution. ये फिक्स्ड पाथ होता है साथियों, ऐसा नहीं है कि अर्थ यहाँ अगर रोटेशन कर रही है, रिवॉल्यूशन कर रही है, तो रिवॉल्यूशन करते करते कहीं और चली जाएगी। ऐसा नहीं होगा कि पृथ्वी घूम रही है और चक्कर खा के कहीं और चली जाएगी, ऐसा नहीं होता। पृथ्वी जिस ऑर्बिटल पाथ पे, इसे हम ऑर्बिटल पाथ कहते हैं, this path is known as orbital path. मैं पेन चेंज कर लेता हूँ। Okay, this path is known as orbital path, और इस ऑर्बिटल पाथ पे पृथ्वी लगातार घूम रही है जिसको हम लोग रिवॉल्यूशन कहते हैं। The axis of the earth which is an imaginary line, ये जो अर्थ का एक्सिस हम लोग ने बनाया है ये इमेजिनरी लाइन है, हम लोग ने प्रीवियस क्लासेस में पढ़ा है। Makes an angle of 66 degree and half with its orbital plane. देखिए ये अर्थ है, अगर अर्थ को आप बीचों बीच काटोगे तो ये कुछ इस टाइप का सर्कल बनाएगी। ओके, इसे हम लोग ऑर्बिटल प्लेन कहते हैं। और ऑर्बिटल प्लेन से जो एक्सिस है वो थोड़ी सी झुकी हुई है, और ये जो एंगल बनाएगी वो बनाएगी 66 एंड हाफ डिग्री, जो यहाँ पे मेंशन है आप देख सकते हैं। देखिए 66 एंड हाफ डिग्री यहाँ मेंशन है, जूम कर देता हूँ अगर आपको नहीं दिख रहा है तो। ये देखिए 66 डिग्री एंड हाफ, और ये वाला जो लाइन है ना, अर्थ को जो बीचों बीच इक्वल पार्ट से डिवाइड करता है, इसको हम लोग अर्थ का ऑर्बिटल प्लेन कहते हैं। ये वर्टिकल ऑर्बिटल प्लेन है, लेकिन जो हम लोग ने अस, मतलब बोला जाना कि जो ऑर्बिटल प्लेन है वास्तविकता में, तो वो है आपका 66 डिग्री एंड हाफ। और अगर हम इसे ऑर्बिटल प्लेन एज्यूम करते हैं तो यहाँ पे कितने डिग्री बनाएगी, 23 डिग्री एंड हाफ बनाएगी।
The plane formed by the orbit orbit is known as the orbital plane. मैंने बता दिया कि जो धरती ऐसा प्लेन बना रही है उसको हम लोग ऑर्बिटल प्लेन बोलेंगे। The earth receives the light from the sun. आपको पता है कि अर्थ की खुद की लाइट नहीं है, अर्थ हमेशा सन से लाइट रिसीव करता है। Due to the spherical shape of the earth only half of the its gets the light from the sun at a time. Figure 3.2 देखने के लिए बोल रहा है। देखिए ये है फिगर 3.2। आप देख सकते हैं कि सूर्य की जो रोशनी है सिर्फ हाफ पोर्शन पे आ रही है, ठीक है। और ये जो लाइन डिवाइड करता है हाफ पोर्शन को लाइट मिलने में, जैसे एक पोर्शन को लाइट मिल रहा है और एक पोर्शन डार्कनेस के अंदर में है, और जो ये डिवाइड कर रहा है अर्थ को ये लाइन, इसको हम लोग बोलते हैं सर्कल ऑफ इल्यूमिनेशन। याद रखिएगा सर्कल ऑफ इल्यूमिनेशन अलग होता है, ऑर्बिटल प्लेन इसको बोलते हैं, एंड लाइन ऑफ एक्सिस इसको बोलते हैं, ये वाला, ठीक है। आशा करता हूं यहाँ पे आपको चीजें क्लियर हो गई होगी। The portion facing the sun experience a day by the one of the half away from the sun experience night. मैंने बता दिया एक तरफ अंधेरी रात आती है और एक तरफ उजाला रहता है पूरा दिन। The circle that divides the day from the night on the globe is called circle of illumination. मैंने बताया ना, ये जो डिवाइड कर रहा है ये वाला लाइन डे और नाइट को, इसको हम लोग सर्कल ऑफ इल्यूमिनेशन बोलते हैं। The Earth takes around 24 hours to complete one rotation on its axis and period of rotation is known as Earth day. जैसे मानिए अफ्रीकन कॉन्टिनेंट है, ठीक है, अफ्रीकन कॉन्टिनेंट है, और अफ्रीका वापस यहाँ पे आने को घूम कर अगर वापस यहाँ आती है तो लगभग 24 घंटे का ऐसे टाइम लगता है। और एक दिन जब अर्थ अपना रोटेशन कंप्लीट करती है तो उसे हम लोग अर्थ डे के नाम से भी जानते हैं। याद रखिएगा एमसीक्यू में ये सब चीज़ें दे दी जाती है और बच्चे कंफ्यूज कर जाते हैं कि सवाल कहाँ से पूछ रहा है एग्जाम में, तो आप बेसिक्स अगर नहीं जानोगे तो बहुत दिक्कत होगा। तो इसीलिए सेशन को लाइक करें, इस सीरीज़ को बनाने में काफ़ी मेहनत लग रही है, तो आप सीरीज़ को शेयर करें अपने दोस्तों के साथ ताकि उन तक भी ये जानकारी पहुंच सके। This is the daily motion of the earth. Earth हमेशा डेली मोशन करती है, ऐसा नहीं है कि एक दिन किया और अगला दिन नहीं कर रही है, ऐसा नहीं होता। What would be happen if the earth did not rotate? क्या होगा जब पृथ्वी घूमेगी नहीं? तो पृथ्वी घूमेगी नहीं तो एक तरफ सिर्फ उजाला रहेगा, पूरा दिन रहेगा, और एक तरफ पूरी रात रहेगी। The portion of the earth facing the sun would be experience a day and that brings the continuous warmth in the region. इस रीजन में क्या होगा, हमेशा गर्मी पड़ते रहेगी और ये फ्रीज रीजन हो जाएगा, यहाँ पे हमेशा ठंडा पड़ते रहेगा। The another half would be remain in the darkness and freezing and cold all, all the time. The life could not be possible in such an extreme condition. ऐसे एक्सट्रीम कंडीशन में लाइफ जो है पॉसिबल नहीं है। अगर आपको नहीं समझ में आ रहा है कि अर्थ कैसे लाइट रिसीव करती है तो यहाँ पे एक एक्टिविटी दिया गया है कि आप एक बलून ले लीजिए, ठीक है, एक बॉल या बलून ले लीजिए और उसके ऊपर में टॉर्च की लाइट मारिए। एक पोर्शन में आपको पता चल जाएगा किस तरह पूरे डार्कनेस रूम में जाना है और एक बॉल के ऊपर में आपको राइट तरफ से लाइट मारनी है। जैसे मानिए आपने यहाँ बॉल ले लिया और आप यहाँ से लाइट मार रहे हो उसके ऊपर में, पूरे डार्क रूम होना चाहिए, लाइट कहीं से भी नहीं आनी चाहिए रूम में। और फिर आप देखना कि अर्थ जिस तरह एक्सपीरियंस करती है लाइट, उसी तरह वो बॉल भी एक्सपीरियंस करेगी, तो आपको ज़्यादा क्लियरिटी आएगा।
The second motion of the earth around the sun is called as orbit, on its orbit is called as revolution. मैंने बता दिया। It takes thirty three hundred sixty five and half degree days one year to revolute around the sun. पृथ्वी पूरे तरह से चक्कर खाने में वापस अगर मानिए यहाँ से पृथ्वी चल रही है और पूरा घूम के वापस यहाँ आने में लगभग इसे three hundred and, uh, three hundred sixty five and half, uh, sorry fourth days लगता है, वन फोर्थ डेज लगता है। We consider a year consisting of 365 days on one day, ignoring the 6 hour for the sake of, of convenience. अपने कन्वीनियंस के लिए हम लोगों ने साथियों 365 डेज लिया है और ये जो वन फोर्थ है, यानी अगर हम 24 आवर का वन फोर्थ निकाल दें तो आपका हो गया 6 आवर, और ये 6 आवर को अगर हम प्लस करें 4 बार तो ये पूरा कुल मिला के हो गया 24 डेज, यानी एक दिन हो गया। और इसी एक दिन को हम लोग 4 साल बाद फरवरी में ऐड कर देते हैं और लीप ईयर बन जाता है। ठीक है, मैंने बता दिया यहाँ पे 6 hours saved every year and added to the make one day 24 hours over a span of 4 year. The surplus day is added to the month of February. फरवरी में जो 28 डेज की होती है हम लोग लीप ईयर में से 29 बना देते हैं, जिसको हम लोग लीप ईयर के नाम से भी जानते हैं। Find out when would be the next leap year, अगला लीप ईयर कब होगा, तो पिछला था 2022, अ, 2020 में, अगला होगा 2024 में। फ्रॉम द फिगर 3.3, इस फिगर की बात हो रही है। Okay, it is clear that the sun is going to around the sun at a elliptical, elliptical कुछ लिखा हुआ है यार, सॉरी मैं इसे प्रोनाउंस नहीं कर पा रहा हूँ। ओके, हम्म, यहाँ पे थोड़ा सा क्लीन करना होगा, मैं ऐसे आपको इसी पे समझा देता हूँ, डायग्राम बनने का ज़रूरत नहीं है, तो डायग्राम में माउस से बनने में काफ़ी दिक्कत होती है। ओके, एलिप्टिकल ऑर्बिट के ऊपर में अब ये देखिए, ये जो ऑर्बिट है इसे हम लोग एलिप्टिकल ऑर्बिट कहते हैं। एक होता है पूरा सर्कल, तो ऐसा नहीं होता कि अर्थ का जो ऑर्बिट है वो पूरा सर्कल है, वो कुछ इस शेप का है जो सन के चारों तरफ घूम रही है, इसे हम लोग एलिप्टिकल ऑर्बिट कहते हैं। यानी धरती एक टाइम पे बहुत ज़्यादा पास होगी सन की, यहाँ देख सकते हैं आप, और एक टाइम में काफ़ी दूर होगी, ये आप देख सकते हो। Notice that, uh, notice that throughout its orbital the earth is inclined in the same direction. Earth घूम तो रही है जो, लेकिन इंक्लाइन मतलब झुकी हुई है सेम डायरेक्शन में। ऐसा नहीं है कि झुकने में ये कभी इधर झुक गई कभी उधर झुक गई, ऐसा नहीं है, सेम डायरेक्शन में इंक्लाइन है। As a sorry a year in usually divided into <clears throat> summer, winter, spring and autumn. हम लोग के पास 4 सीजन है, पता है आपको।
The season changes due to the change in the position of the earth around the sun. Earth और अराउंड द सन में जो पोजीशन चेंज आ रहा है, ये देखिए सन है और पृथ्वी जो चेंज कर रही है अपनी जगह को, इसके कारण से हमें मौसम में भी बदलाव देखने को मिलता है। जैसे आप देख सकते हो कि 21 मार्च के में इक्विनॉक्स में स्प्रिंग होता है, उसके बाद समर में नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में ट्वेंटी वन जून को समर होता है, विंटर, लेकिन विंटर होता है साउदर्न हेमिस्फीयर में। अभी इसे मैं क्लियर करूंगा आगे, ठीक है, इसे पढ़ाऊंगा तब आपको क्लियर होगा ज़्यादा। यहाँ तक बता दिया मैंने। Figure three point three you will be seen that twenty one June is a northern hemisphere. अच्छा, अर्थ को अगर हम दो भाग में डिवाइड करते हैं तो ये वाला हिस्सा हिस्सा कहलाता है नॉर्दर्न हेमिस्फीयर और ये वाला हिस्सा कहलाता है साउदर्न हेमिस्फीयर। अब आप एक चीज़ नोटिस करना कि जितने भी कंट्रीज है ना, लगभग जितने भी कंट्रीज है वो सब नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में लाई करते हैं, इसलिए हम लोगों ने नाम भी नॉर्दर्न हेमिस्फीयर के हिसाब से दिया है। बस कुछ ही कंट्री साउदर्न हेमिस्फीयर में लाई करती हैं, आपको बताना है कौन कौन सा। The rays of, uh, falls directly into the Tropic of uh, Cancer. As a result, these areas receive more heat. यहाँ पे आप देख सकते हो कि ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के पास ज़्यादा हीट रिसीव हो रहा है, ठीक है, ये रहा ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, और यहाँ पे ज़्यादा हीट रिसीव हो, हीट रिसीव होता है, जिसे हम समर सॉलिस्टिक के नाम से भी जानते हैं, 21 जून के आसपास। The area near the poles receives the late, uh, less heat as the, as the rays of sun are standing. यहाँ पे जो सूर्य की किरणें हैं वो पहुंचने में दिक्कत आती है पोल्स की तरफ। ये देख सकते हो आप, दोनों पोल्स में सूर्य की किरणें पहुंचने में दिक्कत आ रही है, जिसके कारण से वहाँ पे कोल्ड रहता है। ओके, हाँ, the north pole is inclined towards the sun and the place beyond the Arctic circle experience the continuous daylight about the six month. यहाँ पे देखिएगा कि जो आर्टिक सर्कल है यहाँ पर कंटिन्यूअस आपका क्या होगा, ये रिसीव होगा हीट, कब, कितना दिन के लिए, दिन नहीं मंथ्स के हिसाब से होगा, सिक्स मंथ्स के लिए, ठीक है, सिक्स मंथ के लिए रिसीव होगा। और जो आर्टिक अंटार्कटिक सर्कल है वहां पे सिक्स मंथ के लिए कोल्ड रिसीव होगा। The longest day and the shortest night in the place occur is twenty one June. याद रखिएगा लॉन्गेस्ट डे अगर एमसीक्यू में पूछता है कि लॉन्गेस्ट डे कौन सा है, तो 21 जून को हम लोग जिसे समर सॉलिस्टिक के नाम से भी जानते हैं वो वहाँ पे लॉन्गेस्ट डे है। At this times in the southern hemisphere all this condition are reverse. पूरे जो कंडीशन है साउदर्न हेमिस्फीयर में वो रिवर्स हो जाती है। It is winter season there, वहाँ पे विंटर सीजन होगी, मतलब अगर इंडिया में आप समझ लो कि समर सीजन है तो ऑस्ट्रेलिया में आपका विंटर सीजन हो गया।
जैसे यहाँ पे आ, इंडिया में अगर हम लोग क्रिसमस मनाते हैं विंटर के टाइम में, तो ऑस्ट्रेलिया में वही चीज़ समर के टाइम में बनता है। तो एकदम अपोजिट कंडीशन हो जाती है साउदर्न एंड नॉर्दर्न हेमिस्फीयर के अंदर में। The position of the earth is called as the summer solstice, मैंने बता दिया। ऑन ट्वेंटी टू दिसंबर, ये सब डेट याद रखिएगा क्योंकि एमसीक्यू में पूछ दिए जाते हैं। 22 दिसंबर को the Tropic of Capricorn receives the direct rays on the sun as the southern pole. Southern pole की तरफ डायरेक्ट रेज रिसीव होती है, यहाँ पे यहाँ पे देख सकते हो डायरेक्ट रेज रिसीव हो रही है साउदर्न पोल पर, जिसके कारण से साउदर्न हेमिस्फीयर के ऊपर में, और ये इसके कारण से ट्रॉपिक ऑफ जो कैप्रिकॉन है साउदर्न साइड, आप ये देख सकते हो, मैंने बताया ना ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन, ये आपका ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन, यहाँ पे बहुत ज़्यादा गर्मी रिसीव होता है, इसीलिए यहाँ पे आप एक तरह से कर सकते हो कि इनका समर सोलिस्टिक आएगा आपका दिसंबर में, लेकिन नॉर्दर्न तरफ, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में उस समय रिवर्स कंडीशन हो जाती है, उल्टा कंडीशन हो जाता है, जिसके कारण से हम उसे विंटर सोलिस्टिक बोलते हैं। Do you know that the Christmas is celebrated in Australia in summer season? Yes, मैंने बताया कंडीशन दिखा के कि ऑस्ट्रेलिया में हम लोग समर के टाइम में क्या करते हैं, क्रिसमस मनाते हैं, और अपन के यहाँ दिसंबर में बनता है। On twenty first March and September twenty third direct rays of the sun fall on the equator. At this position neither the pole is entitled towards the sun, tilted towards the sun, and so the whole earth experience the equal days and the equal nights. This is called equinox. Equinox बराबर मात्रा में। आप यहाँ पे देखिए, यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे साउदर्न हेमिस्फीयर में और नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में बराबर की ठंडी और गर्मी पड़ रही है। नॉट ठंडी और गर्मी, not I am saying that sun का जो रेज है वो बराबर टाइम में पड़ रहा है, इसलिए यहाँ पे डे और जो नाइट है वो बराबर आता है, सेम ऑटम में भी और सेम आपका स्प्रिंग में भी। दैट इज, इसीलिए इसे इक्विनॉक्स मानते हैं। तो ट्वेंटी फर्स्ट मार्च को इक्विनॉक्स भी कहते हैं हम लोग आपका, ओके, इसीलिए इसे इक्विनॉक्स, इक्विनॉक्स कहते हैं थर्टी फर्स्ट मार्च को। और twenty third, twenty third September को it is a autumn season होता है यहाँ पे नॉर्दर्न हेमिस्फीयर के लिए, and spring season in the southern hemisphere. Northern hemisphere के लिए ये ऑटम सीजन हो जाता है और साउदर्न हेमिस्फीयर के लिए ये आपका, आ, है, साउदर्न हेमिस्फीयर के लिए ये स्प्रिंग सीजन हो जाता है। और ट्वेंटी फर्स्ट मार्च को अपोजिट हो जाता है, जो कंडीशन यहाँ है, यानी नॉर्दर्न हेमिस्फीयर के लिए ऑटम सीजन हो जाएगा और नहीं, स्प्रिंग सीजन हो जाएगा, और साउदर्न हेमिस्फीयर के लिए ऑटम सीजन हो जाएगा। एक बार मैं इसे फिर से क्लियर कर देता हूं आपको। ट्वेंटी फर्स्ट मार्च को नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में क्या होगा, ट्वेंटी फर्स्ट मार्च को स्प्रिंग सीजन होगा, और साउदर्न हेमिस्फीयर में ऑटम सीजन होगा। लेकिन ट्वेंटी थर्ड दिसंबर को नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में ऑटम सीजन होगा और साउदर्न हेमिस्फीयर में स्प्रिंग सीजन होगा। मैं एक बार इसे लिख देता हूँ, twenty first and twenty third September और इसको मान लीजिए मार्च। नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में क्या होगा, ट्वेंटी फर्स्ट को यहाँ पे हो जाएगा आपका spring season S S, southern hemisphere में हो जाएगा आपका ऑटम सीजन, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में हो जाएगा आपका ट्वेंटी थर्ड सितंबर को ऑटम सीजन और साउदर्न हेमिस्फीयर में हो जाएगा स्प्रिंग सीजन। तो ये रिवर्सेबल कंडीशन है एक तरह से, ठीक है, आप इसे रिवर्सेबल कंडीशन बता सकते हो। This position in case of twenty first March when the spring in the northern hemisphere, मैंने सब कुछ यहाँ पे क्लियर कर दिया है। Thus you can find these are the day and night nights are and changes in the season becomes the rotation and revolution earth. यहाँ पे क्या है ना कि आप गर्मी और ठंडा, स्प्रिंग सीजन में क्या होता है ना आपको ज़्यादा ठंड लगती है ना आपको ज़्यादा गर्मी महसूस होता है। ऑटम सीजन में भी आपको ना ज़्यादा गर्मी महसूस होती है ना ज़्यादा ठंड महसूस होता है। तो इसलिए यहाँ पे जो कंडीशन है क्लाइमेट का बिल्कुल बराबर में होता है, बट फर्क आ जाता है आपका यहाँ पर। तो आशा करता हूँ ये चैप्टर आपको अच्छे तरीके से क्लियर हो गया होगा। बाकी एक्सरसाइज से तो ये आपके काम के लिए नहीं है, जो बच्चे स्कूल में वो कर सकते हैं, बट आपके अगर आप तैयारी कर रहे हो एग्जामिनेशन कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर में। आशा करता हूँ ये चैप्टर आपको क्लियर हो गया होगा। तो एक बार वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। पूरी ज्योग्राफी की प्लेलिस्ट आपको मिल रही होगी, देख सकते हैं जाके। तब तक के लिए रखें अपना ध्यान, मुझे दिया गया धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।